हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है नरेंद्र और आज का एक बड़ा ही मत्तपुन टोपिक है जो गोर्मेंट ने नई इसकीम लॉंज करिये इफ इसकी जो फुल फोर्म है इन्वोईस फर्निसिंग फैसिलेटी इस इसकीम के थुरू अपना जो रिटन है पहले जाता था कौर्टरल तीन मैने में एक बार रिटन फाइल करते थे लेकिन अब गोर्मेंट ने इसकीम चेंज कर दी है अब आप चाहे आपका मन्थली हो चाहे क्वाटरली हो मन्थली है तो आपको मन्थली रिटन फाइल करना है जो भी आपकी डेट होती है 11 तारिक इसकी डेट होती है जिस मैने का आप business कर रहे हो जिस मैने का आपको return बेजना है उसके अगले मैने के 11 तरीक के पहले मंथली वालों को उसका return फाइल करना जरूरी होता है अगर वो return time पे फाइल नहीं करते हैं तो उनके जो भी suppliers है जिनके लिए वो माल बेजते हैं उनको ITC नहीं मिलेगा ऐसे ही quarterly वाले जो quarterly return फाइल करते हैं उनके लिए एक अलग से नई scheme चालू करी है invoice furnishing facility इसके थुरू जो जिन पार्टियों को लिए माल बेजते हैं उनको चाहे वो आपकी दो पार्टि हो चाहे चार पार्टि हो जिस मैने में बी टू बी पार्टि जो होती है business to business जिन पार्टियों को आप माल बेजते हो GST वाली पार्टियों को तो उनको उनका return आपको हर मैने फाइल करना होता है तब जाके उनको ITC वो claim कर पाएंगे और यह जो पैसे लिटी है नई launch करिए अभी इसके features भी जैसे software होते हैं उसमें नई आये हैं तो इसमें एक जो facility है GST portal से एक utility है उसके तरू आप convert कर सकते हैं GST R1 की जैसे आप report निकालते हो बीजी software में GST R1 की जैसे आप report निकालते हो उस report को CSV file में आपको save करना है उसके बाद मैं आपके लिए बताऊंगा किस तरह से उसको convert करना है IFF में तो आप जैसे आप उसको convert कर लोगे तो आप उससे GST portal पे file कर सकते हो और आपके जो भी customers है उनको ITC दे सकते हो और उसको time पे file करना जरूरी है जैसे qrmp scheme का जो return जो file करने का जो time read होता है उसका जो time होता है जिस मैने का आप return file कर रहे हो उसकी तेरा तारिक उस अगले मैने के तेरा तारिक के पहले पहले आपको return file करना जरूरी है अगर आप return time पे file नहीं करते हो तो आपके जितने भी clients यानि जिन पार्टियों का GST number डाल रखा है आपने आपके accounts में उनको ITC नहीं मिलेगा तो इससे बचने के लिए आपको हर मैने आप तेरा तारिक से पहले आपका IFF जो facility है उसका return file करना बहुत जरूरी है और इस return को file करने के लिए आपको step by step बताया जाएगा किस तरीके से आप return file कर सकते हो पहले आपको आपका GST portal open करना है जो side है जिसे open करोगे तो आपको download पे क्लिक करना है डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आपको offline tools पे क्लिक करना है इसके बाद आपको क्लिक करना है return offline tools पे जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहां पे डाउनलोड लिखा हुआ है इसको आपको डाउनलोड करना है इसका नाम है रेटन ऑक्लाइन टूल्स बर्जन वि 3.0凪्म जीरो इसको डाउनलोड कर लेसे आप इस पे डाउनलोड पे करोगे तो यह जो 29 MB की जो फाइल होती है वो डाउनलोड हो जाएगी डाउनलोड होने के बाद इसको कर लेना है आपको इंस्टॉल मेरे पास already डाउनलोड है फाइल चुकी है मैंने इंस्टॉल भी कर रखिये इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको डबल क्लिक करके okay करना है जैसे आप okay करोगे तो आपको इस तरह का interface नजर आएगा आपको इस पर new पे क्लिक करना है new पे क्लिक करने के बाद आपको gstr1 iff इसमें enter है जैसे आप इस पर enter करोगे तो इसमें आपको gst of suppliers के gst number enter करने है मैं gst number निकाल लेता हूँ इनका जैसे gst number है gst number यहां से मैंने copy किया जो यह पर्ष नमबर का जो option है इस पर no रखना है second नमबर जो option है इस पर yes रखना है अनि quarterly फाइलर्स हो इस पर yes कर देना है इस करने के बाद proceed पर क्लिक करना है जैसे आप proceed पर क्लिक रोगे तो आपकी details आपके सामने आ जाएगी आपका gst number और आपने जो return select किया है उस returns की details यह राजाएगा आपका और इसके लावा text read आ जाएगा इस पर yes करना है यह करने के बाद आपके सामने इस तरह का जो भी बॉक्स है जो आ जाएगा अब आपको यहां से वो जो फाइल आपका bg software ओपन कर लेते हो तो आपको display पर enter करना है gst reports पर इंटर करना है gst returns और gst Returns पर आपको click करना है click करने के बाद आपके सामने यहां पर gsn फैल और इसके बाद आपकी csv फैल एस पर gorman template और line एक्सल लिखा वा है तो आपको csp फैल पर एंटर करना है csp फैल पर जैसे आप आप एंटर करोगे तो यहां पर आपको टाइम प्रीड डालना है कि कौन से मन्त का आप GSTR1 निकालना चाहते हूं जैसे मैं टाइम प्रीड है एक जनवरी से 31 जनवरी इसके बाद मैंने जो डेस्टोप पे एक फोल्डर बना रखा है बीजी आई एफ है के नाम से एक फोल्डर बना रखा है जैसे यह फाइल बनेगी यह उसी में सेव हो जाएगी मैं इस पर कर लेता हूं क्लिक क्लिक करने के बाद आप यहां से ट्रंजिक्शन चेक कर सकते हैं कि कि किसी पार्टी का GSTR1 नमबर गलत तो नहीं है अगर किसी का GSTR1 नमबर गलत है तो आपके सामने यहां रेड लाइन शो हो जाएगी कि इस पार्टी का GSTR1 नमबर सही नहीं हो इसके बाद अगर आपके कोई कोईâtशन में कोई किसी तरह की प्रोबलम है तो यहां से पता कर सकते हो और झार नमबर का老師 है यहां कुछ वरर डॉकमेंट से रालीटेट को एलर होगा तो यह यहां से पता कर सकते हो आपको प्रोशीड थैज एसन पर किलिक करना है जैसे बेकर करोगे तो आपके पास यहां से एक complete तरीके से फाइल बन के तयार हो चुकिए इसके बाद चेक करके देख लेते हैं किसमें फाइल आपकी जो भी फाइल जो बनती है अब बीटुबी बीटुसी एस credit note इसके लावा जो भी आपके exempt वाली और इसके लावा जो भी आपके hsn वाली जो भी फाइले जितने भी तरह की जो फाइले बनती है वो 11 तरह की फाइले बनके बिलकुल तयार हो चुकिए इसमें से आपको बीटुबी इन्वेसी अपलोड करने हैं और इस रिपोर्ट में से जिसे आप चेक करोगे तो मेरे पास जो बीटुबी की जो इन्वेस है ये मेरे पास इसका जो के भी है ज्यादा है मत्तब इन में डॉकुमेंट्स यानि यह बिलकुल है इसमें कुछ भी नहीं है डेटा इसलिए इनका जो केभी है बहुत कम है और इसका जो लास्ट का जो डेटा है इसमें फूर केभी की जो फाइल्स है इसमें वीटुबी फाइल्स है इसका चेक करके देख लेते हैं कि इसमें पार्टी का जीएसी नमबर लिखा हुआ है प इसको आपको जो IFF में convert करना है तो किस तरीके से आप convert करोगे इसके बारे में मैं आपके लिए बताऊँगा जैसे इसको कर देता हूँ मैं बाहर निकल जाता हूँ इसके बाद आपने जो वो utility डाउनलोड करी थी तो उस पे आ जाना है इसके बाद यहां import file पर click करना है यहां पर लिखावाए import return all section आपको all section select नहीं करने है आपको only one section select करना है first में one section और second आप credit note का section select कर सकते हो या bill amendment का section select कर सकते हो आपको all section select नहीं करने है मैं first में कर लेता हूँ B2B B2B पर जैसे click करूँगा तो मेरे सामने दो option और नजर आएंगे first वाला जो option है इस पर मेरे को click करना है जैसे मैं click करूँगा import CSV पर import CSV पर click करने के बाद मेरे सामने वो जो मैंने report बनाई थी वो पूरी report मेरे सामने आ चुकी है इसमें से मुझे केवल B2B invoice जो भी है वो वाली file select करनी है इसके बाद मुझे कर देना है open यह जैसे आप click करोगे तो इसकी details भी आपके सामने आ चुकी है बिल्कुल complete तरीके से GST number, party का नाम, invoice number यह जो GST का जो format होता है इसमें यह complete तरीके से save हो चुकी है इसको आपको check करना है कि कहीं पर जो आपने जो data इसमें upload किया है इसमें कोई गलती तो नहीं है इसको check करने के लिए मैं आ जाता हूँ BG software पर मेरे पास total invoice है जो 19 invoice है मैं check कर लेता हूँ कि मेरे पास जो returns जो मैंने जनवरी का GST R1 को convert किया है IFF facility में तो मेरे पास total 19 invoice है ज्यादा है ये कम है एक बार check कर लेता हूँ जैसे check करना है तो आप यहाँ से check कर सकते हो GST returns पर click करना है इसके बाद GST returns R1 पर click करना है इसके बाद आपको date enter करनी है date enter करने के बाद आपके सामने इस तरह की report बनके आएगी यहाँ पर total invoice है जो 19 बने हुए है मेरे पास और यहाँ पर भी upload जो हुए है 19 है इसके लावा CGST है इनका amount है 13,744 रुपे 25 पेसे CGST और SGST भी इसका 13,744 रुपे 25 पेसे amount है इसको भी चेक करके आप इसे आ रहा है तो इसमें मात्र 10,20 पेसे का difference है यह कोई खास difference नहीं है और इस तरीके से आप चेक कर सकते हो कि आपका जो भी GSTR1 का जो data है वो IFF में convert हो चुका है और इसको convert होने के बाद आपका tax amount चेक कर लिया इसके बाद total invoice check कर लिये इसके बाद आपको जो दूसरा जो section है वो भी आपको check करके देखना है मैं bake आ जाता हूँ bake आने के बाद इस पे यहाँ पे import file पे click करना है इसके बाद आपका अगर कोई credit notes है तो आप credit note भी आपको यहाँ पे add करने अगर आपका कोई amendment का है bill amendment B2B से related कोई amendment है तो वो अली file भी आपको यहाँ पे add करनी है उसके बाद ही आपका IFF की जो पैसे लेटेज है उसका आप सही तरीके से use कर सकते हो इसके बाद आपको करना है यहाँ पे view summary पे enter करना है enter करने के बाद आपको यहाँ पे generate file पे click करना है जैसे आप generate file पे click करोगे तो आपके सामने एक json file बनके आ चुकी है इसको कर लेता हो मैं double click करने के बाद यह download हो जाएगी मेरे पास यह file download हो चुकी है और 5 बज़ के 16 मिनट पे यह file download हो चुकी है और इसके जो size यह 5K भी है यह मैंने पहले भी download कर ले थी इसलिए पस इसमें यह लिखा हुआ है कोई दिक्कत नहीं है इसमें तो आप इस तरह के से jsn file बना के आप gst portal पे जैसे आप इसको upload करोगे gst portal पे कैसे upload करनी है इसके बारे में मैं आपके लिए बता देता हूँ जैसे आप gst portal पे enter करोगे enter करने के बाद आपको login पे किलिक करना है और आपके username पासवर्ड enter करने आप जैसे अपने username पासवर्ड एंटर करोगे enter करने के बाद आपको login कर देना है login करने के बाद आपके सामने जैसे gstr1 का जो option आता था gstr1 का option नहीं आएगा gstr1 की जगे आपके सामने जो option आएगा iff facilities का option आएगा उस पे आपको जैसे आप select करोगे month select करना है yes select करना है और january month का जैसे आप select करके उसको offline upload कर देना है जैसे आप upload करोगे तो आपका file जो gstr iff की जो facility है वो सही तरीके से upload हो जाएगे और आप जिन पार्टियों के लिए माल बेश्ट है उनको ITC सही तरीके से मिल जाएगा i hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आये तो like और say जरूर करें वीडियो देखने के लिए दिल से दन्यवाद माल बेश्ट हैँ झाओ माल बाख करैम sleबrou झाओ माल ॉन्या यहँ मäल झाओ opens दो वीडियों झाओ करें हो的 दिल माल झाओने यॉक है तो दो करेंद matches?